हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त और आज हम करेंगे class 7 GEOGRAPHY का six chapter NATURAL VEGETATION AND WILDLIFE। सबसे पहले बात करेंगे फ्रेंड्स हम NATURAL VEGETATION की। NATURAL VEGETATION क्या है, कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जैसे कि हाइट क्या है उस जगह का, temperature, moisture, slope and thickness of the soil. Height के हिसाब से हमारा क्लाइमेट में चेंज होता है और जिसके हिसाब से हमारा वेजिटेशन भी चेंज होता है। तो हम कह सकते हैं कि हाइट, लैंड की हाइट और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ वेजिटेशन में एक टाइप का रिलेशनशिप होता है। जो माउंटेन्स में हमारे ट्रीज मिलते हैं उन्हें बोलते हैं फ्रेंड्स हम कॉनिफेरस ट्रीज। ये जो ट्रीज होते हैं इनकी जो लीव्स होती हैं वो पॉइंटेड होती हैं एंड कैनोपी जो होती है कोन टाइप की होती है। कैनोपी का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, ये है एक कॉनिफेरस ट्रीज एंड इसकी जो कैनोपी होती है वो मतलब ऊपर से ट्री का जो स्ट्रक्चर होता है एंड ये यहाँ पे क्या कोन टाइप का है। जो माउंटेन में जो ट्रीज मिलेंगे उनका जो कैनोपी होगा वो कोन टाइप का हमें मिलेगा। NATURAL VEGETATION का क्लासिफिकेशन की बात करें तो हम तीन टाइप से कर सकते हैं, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स एंड श्रब्स। जो फॉरेस्ट होते हैं फ्रेंड्स वो हमें टेम्परेचर एंड रेनफॉल जिस एरिया में अच्छा खासा है वहाँ पे हमें फॉरेस्ट कवर मिलेगा एंड ये टेम्परेचर एंड रेनफॉल डिसाइड करता है कि जो हमारा फॉरेस्ट है वो कितना ज़्यादा डेंस और ओपन होगा। ग्रासलैंड्स क्या है, मॉडरेट रेन, जहाँ पे रेन क्या है ना ज़्यादा होती है ना कम होती है, उस एरियाज़ में हमें ये मिलेंगे। श्रब जो है हमें ड्राई रीजन में हमें मिलेंगे। जो कॉनिफेरस फॉरेस्ट होते हैं, जो हमारे माउंटेन अभी टाइप हमने बात करा जिनकी कैनोपी कोन टाइप की होती है, वो हमें सब पोलर रीजन में मिलेंगे। ये है फ्रेंड्स, अगर इस मैप में देख रहे हैं तो ये है हमारा सब पोलर रीजन। एंड जो थॉर्नी बुशेस हैं, जो कांटेदार झाड़ियाँ हैं, वो हमें डेजर्ट के एरिया में मिलेंगी। एंड जो थिक TROPICAL FOREST होते हैं वो हमें ह्यूमिड रीजन में, जहाँ पे मॉइस्चर अच्छा खासा होगा, बारिश अच्छी खासी होगी, उस एरिया में हमें मिलेंगे। जो हमारा हिमालयन रीजन है उसमें उस वो सभी टाइप की वेजिटेशन मिलती है जो हमें इक्वेटर से पोल रीजन में, यहाँ से इक्वेटर से पोल रीजन में जिस टाइप की वेजिटेशन मिलती है वो सारे टाइप की वेजिटेशन हमारे हिमालयन रीजन में हमें मिल जाती है। सबसे पहले बात करते हैं फॉरेस्ट के बारे में। Tropical evergreen forest. See friends, हम जो है अगर हम मैप के हिसाब से बात करें तो हम किस किस टाइप के फॉरेस्ट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये हमारा इक्वेटर है एंड इक्वेटर से, यहाँ पे इक्वेटर है, इक्वेटर से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में ट्रॉपिकल रीजन होता है। ट्रॉपिकल रीजन में हम दो टाइप के फॉरेस्ट पढ़ेंगे, एवरग्रीन एंड डेसिडुअस। एंड उससे ऊपर जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से और जो ये हमारा आर्कटिक सर्कल या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से अंटार्कटिक सर्कल के बीच का जो रीजन है इसे टेम्परेट जोन बोलते हैं। एंड इसमें टेम्परेट जोन में भी हम evergreen forest and deciduous forest के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं हमारे सबसे पहले ट्रॉपिकल रीजन के एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में।
इनको हम ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के नाम से भी जानते हैं। ये काफ़ी थिक फॉरेस्ट होते हैं और ये इक्वेटर से अभी हमने देख लिया, इक्वेटर से Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में इस वाले रीजन में हमें ये मिल जाएंगे। ये रीजन क्या होते हैं, काफ़ी ज़्यादा हॉट होते हैं और यहाँ पे जो रेनफॉल होता है वो काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है पूरे साल में। जो ट्रॉपिकल रीजन हमारा ब्राज़ील में है, सी फ्रेंड्स ये है हमारा ब्राज़ील एंड यहाँ पे जो रेन फॉरेस्ट हमें मिलते हैं इन्हें क्या लंग्स ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है, क्योंकि ये इतने ज़्यादा डेंस हैं एंड यहाँ से इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन हमें मिलती है एंड सी ओ टू को ये क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं एंड इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। इस रीजन से इन्हें क्या कहा गया है, ऑक्सीजन ऑफ द वर्ल्ड के नाम से जाना जाता है। एनाकोंडा, जो एनाकोंडा एक स्नेक है, जो लार्जेस्ट स्नेक की वैरायटी है, वो भी हमारा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में मिलता है। यह है फ्रेंड्स एक ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, आप देख सकते हैं ये कितना ग्रीन है एंड काफ़ी ज़्यादा डेंस है। इसमें जो ग्रीनरी है उसका रीज़न ये है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ के जो ट्रीज़ हैं उनका जो पत्तियाँ गिरने का टाइम है वो सभी का सिमिलर नहीं है, जिसकी वजह से ये क्या है हमेशा ग्रीन रहता है, इसलिए इसे एवरग्रीन नाम दिया गया है। दूसरा क्या है फ्रेंड्स, ये इतने ज़्यादा डेंस होते हैं कि जो सन की जो लाइट है वो अंदर तक नहीं जा पाती है एंड जो यहाँ पर ट्रीज़ मिलते हैं वो हैं फ्रेंड्स हमारे रोजवुड, इबोनी एंड महोगनी। ये इंपॉर्टेंट ट्रीज़ हैं जो इस एरिया में मिलते हैं। ये है हमारा mahogany and this is friends rosewood and this is ebony. Now move to our second type of forest, that is tropical deciduous forest. Tropical region का हमने एवरग्रीन पढ़ लिया है, अब जा रहे हैं हम डेसिडुअस फॉरेस्ट पे। ये क्या होते हैं, हमारे मानसून फॉरेस्ट होते हैं, यानी कि जहाँ पे भी मानसून टाइप की बारिश होती होगी वहाँ पे इस टाइप के फॉरेस्ट हमें मिलेंगे। ये इंडिया में मिलते हैं, northern Australia and central America में ये हमें मिलते हैं। यहाँ पे क्या सीजनल चेंजेस होते हैं, जैसे इंडिया में हमारे यहाँ विंटर, समर एंड ऑटम वगैरह ये सब सीजन चेंजेस होते हैं एंड मानसून सीजन अलग होता है। ये उस एरिया में मिलते हैं जहाँ पे सीजनल चेंजेस होते होंगे एंड जहाँ पे मानसून से बारिश आती होगी। इस टाइप के फॉरेस्ट में जो ट्रीज़ होते हैं वो ड्राई सीजन में अपनी पत्तियाँ घेर देते हैं ताकि वो वाटर को कंजर्व कर सकें। यहाँ पे golden langur, tiger, elephant and monkey जैसे यहाँ पे एनिमल्स मिलते हैं एंड यहाँ पे जो ट्रीज़ मिलते हैं फ्रेंड्स वो हैं sal, teak, neem and शीशम। नीम एंड शीशम के बारे में तो आपने देखा होगा एंड दिस इज ये होता है फ्रेंड्स हमारा टीक एंड दिस इज ये होता है हमारा सॉल। इनकी जो हार्डवुड ट्री हैं, ये मतलब हार्डवुड है इनका काफ़ी ज़्यादा, इनका यूज़ होता है फर्नीचर और ट्रांसपोर्ट या कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स के बनाने के लिए। हमने TROPICAL FOREST के बारे में पढ़ लिया, अब TEMPERATE FOREST के बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले एवरग्रीन। तो टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट जो होते हैं फ्रेंड्स ये हमारे मिड लैटिट्यूड में मिलते हैं। मिड लैटिट्यूड के भी कोस्टल रीजन में हमें मिलते हैं। मिड लैटिट्यूड का मतलब क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से आर्कटिक सर्कल या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से अंटार्कटिक सर्कल के बीच का रीजन।
ये हमें कहाँ कहाँ पे मिलते हैं? साउथ ईस्ट यूएसए, ये हो गया फ्रेंड्स हमारा साउथ, ये ईस्ट, तो इस वाले रीजन में यूएसए के साउथ ईस्ट यूएसए, अगर ये यूएसए का मैप मान लें तो ये साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, उसके बीच का जो रीजन है वो हो गया साउथ ईस्ट। साउथ चाइना में मिलेंगे, चाइना के साउदर्न रीजन में, एंड साउथ ईस्ट ब्राज़ील में, ब्राज़ील के साउथ ईस्ट पोर्शन में हमें इस टाइप के फॉरेस्ट हमें मिलेंगे। यहाँ पे जो मेन ट्रीज़ की वेराइटीज़ मिलती हैं फ्रेंड्स वो है ओक, पाइन एंड यूकेलिप्टस। ये होता है फ्रेंड्स हमारा oak tree and this is pine and ये यूकेलिप्टस जिसे हम यहाँ पे अपने लोकल यहाँ पे सफ़ेदा के नाम से भी जानते हैं। बात करते हैं टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट की। ये क्या है, जो हमने टेम्परेट रीजन पढ़ा था उसमें भी ये हायर लैटिट्यूड में हमें मिलेंगे, मतलब और ऊपर की तरफ हम जाएंगे, मतलब टेम्परेट रीजन में ही हम ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो वहाँ पे हमें इस टाइप के फॉरेस्ट हमें मिलेंगे। किस किस जगह पे मिलते हैं फ्रेंड्स ये? North eastern USA, north eastern China, New Zealand, Chile and coastal region of western Europe. इस रीजन में हमें ये मिलेंगे। ये डेसिडुअस फॉरेस्ट फ्रेंड्स कुछ इस टाइप का होता है, टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट। एंड यहाँ पे जो बर्ड्स मिलते हैं वो हमारा ये है फीजेंट एंड मोनाल, इन जो टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट में हमारे जो मिलते हैं। एंड ट्रीज यहाँ पे मिलते हैं ओक, अभी हमने देख लिया, एस एंड बीच। ये है फ्रेंड्स हमारा ash tree and this is beech. And यहाँ पे जो एनिमल्स मिलते हैं वो हैं हमारे ये, जो इस रीजन में एनिमल्स मिलते हैं वो हैं फ्रेंड्स हमारे डियर, फॉक्सेज एंड वुल्फ्स। ये एनिमल्स जो हैं हमें यहाँ कॉमनली मिलने के मिलेंगे। एंड इस टाइप के जो फॉरेस्ट होते हैं फ्रेंड्स, इनके जो ट्रीज़ होते हैं वो अपनी लीव्स जो है ड्राई सीजन में गिरा देते हैं, जो अभी हमने देखा इस हिसाब से मोस्ट ऑफ दी जो हमारे कॉन्टिनेंट के जो ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट मार्जिन्स हैं, ईस्टर्न और नॉर्थ ईस्ट मार्जिन है, वहाँ पे हमें क्या है टेम्परेट एवरग्रीन और डेसिडुअस फॉरेस्ट हमें वहाँ पे मिलेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स हमारे मेडिटेरियन वेजिटेशन की। सी एक मेडिटेरियन सी है फ्रेंड्स जो अफ्रीका, जि-, जिसके साउथ में अफ्रीका है एंड नॉर्थ में यूरोप है एंड ईस्ट में क्या है एशिया है। उस मेडिटेरियन रीजन में जो वेजिटेशन होती है उसे हम क्या बोलते हैं, मेडिटेरियन वेजिटेशन के नाम से हम बुलाते हैं। एंड ये वर्ल्ड के उस टाइप की वेजिटेशन वर्ल्ड के कुछ अलग पार्ट में भी मिलती है, जैसे कि कैलिफोर्निया हो गया हमारे यूएसए में, south west Africa, south west South America and south west Australia में भी हमें इसी टाइप का वेजिटेशन मिलता है। यहाँ के जो ट्रीज़ होते हैं फ्रेंड्स वो अपने आप को एडप्ट कर लेते हैं समर के हिसाब से। यहाँ के जो ट्रीज़ हैं उनका जो बार्क होता है, थिक बार्क होता है। बार्क का मतलब क्या होता है, स्टीम के ऊपर आपने कभी ब्लैक ब्लैक छाल देखी होगी मोटी सी, उसे क्या बोलते हैं, बार्क बोलते हैं। उन ट्रीज़ की जो बार्क है काफ़ी ज़्यादा मोटी होती है और उनकी जो लीव्स हैं वो वैक्स कोटेड होती हैं। वैक्स मतलब एक मोम टाइप का एक मटेरियल होता है जो वैक्स कोटेड होती हैं एंड जिसकी वजह से ट्रांसपिरेशन काफ़ी कम होता है। ट्रांसपिरेशन का मतलब होता है प्लांट्स इस प्रोसेस से वाटर जो है लीव के थ्रू इवेपोरेट करते हैं। तो जो हमारा जो ट्रांसपिरेशन के थ्रू वाटर वेस्ट होता है, इस प्रोसेस में वैक्स लगने से क्या है वो कम होता है। मतलब प्लांट ने अपने आप को एडेप्ट कर लिया समर सीजन के हिसाब से ताकि पानी का वेस्टेज कम से कम हो। मेडिटेरियन रीजन को ऑर्चर्ड ऑफ द वर्ल्ड के नाम से भी माना जाता है। ऑर्चर्ड ऑफ द वर्ल्ड का इस क्यों बुलाते हैं फ्रेंड्स? क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा फ्रूट्स वैरायटी बोई जाती हैं या उगाई जाती हैं। यहाँ पे जो समर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हॉट होते हैं एंड यहाँ पे जो रेन होती है वो काफ़ी माइल्ड होती है और वो भी होती है सिर्फ विंटर सीजन में। जो यहाँ पे फ्रूट्स, जो सिट्रिक, जो सिट्रिक फ्रूट्स मतलब कि खट्टे फ्रूट्स यहाँ पे उगाए जाते हैं, जैसे कि ऑरेंज हो गया, फिग्स हो गया हमारे मतलब कि अंजीर, ओलिव मतलब ओलिव जो हमारे यहाँ पे बोलते हैं उसे लोकल भाषा में जैतून बोलते हैं, ग्रेप्स, ये कॉमनली वहाँ पे कल्टिवेटेड होते हैं। एंड फ्रेंड्स जो वहाँ की NATURAL VEGETATION थी वो लोगों ने क्या है मतलब मैक्सिमम वो वेजिटेशन को हटा दिया जो NATURAL VEGETATION थी, और अपने प्रॉफिट के लिए वहाँ पे इस टाइप के ट्रीज जो फ्रूट के ट्रीज़ हैं वो वहाँ पे उगाने लगे हैं। एंड यहाँ पे ज़्यादा WILDLIFE है नहीं तो उसके बारे में हम नहीं बात करेंगे। आगे है कॉनीफेरस फॉरेस्ट। कॉनीफेरस हमने अभी देखा था जिनकी जो लीव्स हैं वो कांटेदार होंगी, मतलब पतली पतली होंगी, नेल टाइप, एंड जो इनका जो कैनोपी है वो क्या है कौन टाइप का होगा। ये हायर लैटिट्यूड में मिलते हैं फिफ्टी से फिफ्टी टू सेवेंटी डिग्री में। नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में इन जो ये जो कॉनीफेरस फॉरेस्ट होते हैं इन्हें टैगा भी कहा जाता है, जिसका रशियन में मीनिंग होता है अनटच्ड, ठीक है, मतलब कॉनीफेरस फॉरेस्ट टैगा फॉरेस्ट क्या है सेम है। एंड ये हिमालयन रीजन में, हायर हिमालयन रीजन में भी ये क्या है हमारे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस टाइप के ट्रीज़ हमें मिलते हैं। ये काफ़ी टॉल होते हैं और इनकी जो वुड होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है। Tall wood soft evergreen trees होते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये कॉनीफेरस फॉरेस्ट है, ये समर सीजन का फोटो है एंड ये विंटर सीजन का फोटो है हमारा। एंड इनके ऊपर जो आइस है, इनकी लीव्स इस टाइप से इसलिए होती हैं ताकि जो आइस है वो आसानी से इनके ऊपर से स्लिप डाउन हो सके। इन ट्रीज़ को जो वुड होती है उसका पल्प बनाने के लिए यूज़ होता है। पल्प एक मटेरियल होता है जो वुड से बनाया जाता है, जिसका लेटर ऑन यूज़ होता है हमारा पेपर मैन्युफैक्चरिंग में। जो इनकी वुड से हम मैच बॉक्सेस या फिर पैकिंग बॉक्सेस सॉफ्ट वुड से बनाए जाते हैं। यहाँ पे जो कॉमन ट्रीज़ हैं वो हैं चीर, पाइन, सिडार। यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स इमेज, ये है चीर, ये है सिडार एंड ये है हमारा पाइन ट्री। एंड यहाँ पे जो एनिमल्स मिलते हैं वो हैं silver fox, mink, polar bear are the common animals that has been find here. जो फॉक्स का हमें पता है, बियर का हमें पता है, लेकिन मिंक जो है ये है फ्रेंड्स हमारा मिंक, कुछ इस टाइप से हमारा मिंक दिखता है। आगे बात करते हैं, ये तो हमारा फ्रेंड्स हो गया फॉरेस्ट का, जो NATURAL VEGETATION हमने डिवाइड करी थी फॉरेस्ट एंड उसके बाद ग्रासलैंड्स एंड श्रब्स, तो हमारा फॉरेस्ट वाला पोर्शन कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हमारे ग्रासलैंड्स में।
तो सबसे पहले बात करेंगे उसी हिसाब से ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, temperate grasslands. तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स के। इक्वेटर के दोनों साइड हमारे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच में ये हमें मिलेंगे। जो हमारे ग्रासलैंड्स हैं फ्रेंड्स, उनका क्या है, अलग-अलग नाम रखा हुआ है अलग-अलग कंट्रीज़ ने, ठीक है। ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स ही हैं लेकिन लोकेशन के हिसाब से उनका नाम चेंजेस है। जो ईस्टर्न अफ्रीका में जो हमारे ग्रासलैंड्स मिलते हैं यहाँ पे, इन्हें नाम दिया गया है सवाना। ब्राज़ील में जो हैं उन्हें कैंपोस, ब्राज़ील में जो है फ्रेंड्स उन्हें कैंपोस दिया गया है। एंड वेनेजुएला में उन्हें इनका नाम है लैनोज। यहाँ पे है फ्रेंड्स वेनेजुएला, यहाँ पे इनका नाम क्या है, लैनोज है। एंड ये ईस्टर्न पोर्शन में ऑफ ऑस्ट्रेलिया में भी हमारे देखने को मिलते हैं। इस टाइप की जो वेजिटेशन होती है फ्रेंड्स, वो क्या है, जहाँ पे रेनफॉल हमारा मॉडरेट से लो टाइप का रेनफॉल होता है, उस रीजन में हमें ये इस टाइप का वेजिटेशन हमें मिलेगा। यहाँ की जो ग्रास होती है वो काफ़ी ज़्यादा हाइट की होती है, लगभग तीन से चार मीटर उसकी हाइट हो सकती है। एंड यहाँ पे बता रखा है अफ्रीका में इन्हें सवाना बोलते हैं। यहाँ पे जो कॉमन एनिमल्स मिलते हैं वो हैं elephant, zebra, giraffe, deer, leopard. यहाँ पे जो कॉमन एनिमल हैं जो यहाँ पे मिलते हैं। टेम्परेट ग्रासलैंड की बात करें फ्रेंड्स, ये क्या है, मिड लैटिट्यूड पे हमें पता चल गया है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से Arctic circle and tropic of Capricorn से अंटार्कटिक सर्कल के बीच में ये मिलेंगे। ये जनरली क्या है, interior part of the continent के मतलब अंदर के हिस्से में ये हमें मिलेंगे। यहाँ की जो ग्रास होती है वो शॉर्ट होती है एंड काफ़ी न्यूट्रिशियस होती है। जो गाय वगैरह हमारी खाती है या बफेलो वगैरह खाएगी तो वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशियस होती है। यहाँ पे जो मेनली जो एनिमल्स मिलते हैं वो हैं हमारे वाइल्ड बफेलो, बाइसन, एंटीलोप्स। ये जो टेम्परेट रीजन के क्या हैं, ये कॉमन एनिमल है। जो टेम्परेट ग्रासलैंड्स के नाम हैं हमारे अलग-अलग जगह के हिसाब से वो हैं, अर्जेंटीना में इन्हें पेम्पास कहा जाता है यहाँ पे, नॉर्थ अमेरिका में प्रेरीज, साउथ अफ्रीका में इन्हें वेल्ड यहाँ पे, एंड सेंट्रल एशिया में इन्हें स्टेपी, एंड ऑस्ट्रेलिया में इन्हें डाउन के नाम से जाना जाता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स थॉर्नी बुशेस की, जो कांटेदार झाड़ियाँ हैं ये हमारे किस्में जहाँ पे सूखा एरिया होगा, ड्राई रीजन, जो ड्राई डेजर्ट टाइप का रीजन होगा वहाँ पे हमें मिलेंगे। जो हमारे ट्रॉपिकल डेजर्ट होते हैं वो western margin of the continent पे होते हैं फ्रेंड्स। इसका कहना है क्या मतलब क्या है, जितने भी हमारे कॉन्टिनेंट है उनका जो वेस्टर्न मार्जिन है यहाँ पे हमें क्या मिलेंगे, ट्रॉपिकल डेजर्ट मिलेंगे, ठीक है। आगे आपको पता भी चलेगा इनका रीज़न क्या होता है। एक तो यहाँ पे जो कोल्ड करंट्स आते हैं और दूसरा क्या है यहाँ पे जो मानसून की जो विंड्स हैं वो यहाँ पे नहीं पहुँच पाती है, इसलिए जो हमारा कॉन्टिनेंट का वेस्टर्न पोर्शन है वहाँ पे क्या है हमें डेजर्ट मिलते हैं। तो ट्रॉपिकल डेजर्ट में ये हमें मिलेंगे। The vegetation cover is scarce, यहाँ पे वेजिटेशन कवर क्या है काफ़ी ज़्यादा स्कार्स होता है और रेन काफ़ी कम होती है एंड यहाँ पे हीट बहुत ज़्यादा झुलसा देने वाली हीट हमें यहाँ पे मिलेगी।
अब जो पोलर रीजन है, जो टेम्परेट रीजन से हमारा पोल के बीच का जो रीजन है वो क्या है, पोलर रीजन, वहाँ की वेजिटेशन के बारे में बात करेंगे। NATURAL VEGETATION फ्रेंड्स वहाँ पे क्योंकि वहाँ पे कोल्ड बहुत ज़्यादा है तो वो काफ़ी लिमिटेड है। वहाँ पे क्या है, केवल मॉसेज एंड लिंचेस हमें वहाँ पे मिलेंगे और स्मॉल श्रब्स। ये मॉसेज एंड लिंचेस क्या होते हैं फ्रेंड्स, ये मॉस हमारा बोलते हैं काई को, हिंदी में इसे बोलते हैं कोई काई, एंड ये है लिचिन। जो इस टाइप का जो वेजिटेशन है फ्रेंड्स वो यूरोप, अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका के जो पोलर एरियाज़ हैं वहाँ पे हमें मिलेगा। जो यहाँ पे एनिमल जो भी मिलते हैं, जिस टाइप के भी एनिमल मिलते हैं, उनके जो फर होता है, मतलब स्किन के ऊपर जो बाल वगैरह होते हैं वो काफ़ी मोटे होते हैं और इनकी जो स्किन है काफ़ी ज़्यादा मोटी होती है ताकि ये प्रोटेक्ट कर, कर सकें अपने आप को ठंडी से। एंड यहाँ पे जो एनिमल हैं जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, ये वैलरूस, पोलर बियर, सील, इसके अलावा मस्क ऑक्सन वगैरह यहाँ पे कुछ एनिमल्स मिलते हैं। जो हमारा जो फ्लोरा एंड फोना होता है, फ्लोरा बोलते हैं फ्रेंड्स प्लांट्स को एंड फोना बोलते हैं हमारे एनिमल। इनका क्या डिप्लीशन हो रहा है आजकल, ये काफ़ी ज़्यादा डेंजर में है। इनका डेंजर का मेन रीज़न क्या है, जो हमारा फॉरेस्ट एरिया है उसको तो कट कर रहे हैं हम अपना कल्टीवेशन बढ़ाने के लिए, एंड जिसकी वजह से हम जो फॉरेस्ट को कल्टीवेटेड एरिया में या फैक्ट्रीज वगैरह उसको यूज़ कर रही हैं, उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो एनिमल्स उस जंगल में रहते थे उनका जो हैबिटेट है वो लॉस हो रहा है। हैबिटेट लॉस हो रहा है, प्लस इलीगल पोचिंग भी होती है उनकी, इलीगल ट्रेड भी होता है कुछ एनिमल्स का, जिसकी वजह से वो आज क्या है काफ़ी ज़्यादा डेंजर में है। तो हमें क्या अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है अपने एरियाज़ में, ताकि ट्रीज़ को कट ना करें एंड वाइल्ड एनिमल्स को ना मारें करके। ओके फ्रेंड्स, चलते हैं इस चैप्टर की एक्सरसाइज डिस्कस कर लेते हैं। एक्सरसाइज पे चलने से पहले एक और बात फ्रेंड्स, जो हमारी पोलर जो वेजिटेशन है जिसे हम पढ़ रहे थे उसे क्या टुंड्रा वेजिटेशन के नाम से भी हम बुलाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे है वो है which are the two factors on which the growth of vegetation mostly depend. तो जो हमने फॉरेस्ट की बात करी थी तो उसमें भी हमने पढ़ा था टेम्परेचर एंड मॉइस्चर, एंड उससे पहले भी जब हमने लेक्चर स्टार्ट करा था वहाँ पे भी हमने देखा था टेम्परेचर एंड मॉइस्चर, यही दो मेन फैक्टर्स होते हैं जिन पे क्या है वेजिटेशन डिपेंड करती है। Which are the three broad categories of NATURAL VEGETATION हमने पढ़ रखा है। Name the two hardwood trees commonly found in tropical evergreen forest. जो हमारे ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में कौन कौन से हार्ड ट्रीज हमने पढ़े थे friends, mahogany, ebony and rosewood. Next question is in which part of the world are tropical deciduous forest part. जो हमारे ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट हैं वो कहाँ पे मिलते हैं? सी फ्रेंड्स, ये हमने पढ़ा था जब हमने India and India, Australia and America के बारे में जब पढ़ा था कि इनके जो नॉर्थन रीजन्स हैं उनमें ये टाइप के फॉरेस्ट मिलते थे। ये क्या है, मानसून, जहाँ पे मानसून, अ, क्लाइमेट होता है वहाँ पे होता है, एज वेल एज उसके साथ साथ क्या है वहाँ पे क्या है सीजनल चेंजेस होने चाहिए, तो ये उस टाइप के रीजन में हमें मिलेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है in which climate condition are citric fruit cultivated.
तो सिट्रिक फ्रूट हमने पढ़ा था फ्रेंड्स, जो हमारी मेडिटेरियन टाइप की वेजिटेशन में थी वहाँ पे हमने देखा था सिट्रिक फ्रूट होते हैं। तो ये पूछ रहा वहाँ पे किस टाइप का क्लाइमेट कंडीशन होता है। तो मेडिटेरियन रीजन में जो क्लाइमेट कंडीशन था वहाँ पे समर्स क्या है, काफ़ी ज़्यादा हॉट होते हैं एंड वहाँ पे काफ़ी माइल्ड रेन होती है और वो भी काफ़ी विंटर्स विंटर्स में होती है। तो एंड वहाँ पे क्या सीजनल चेंजेस होते हैं, प्लांट भी अपने आप को अडॉप्ट करते हैं, तो उस टाइप की कंडीशन में हमारे क्या है ये सिट्रिक फ्रूट्स हमारे होते हैं। Mention the uses of coniferous forest. Coniferous forest की बात करें तो फ्रेंड्स इनके बारे में हमने पढ़ा था, इनकी जो वुड है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है एंड ये इनका जो यूज़ है हमने पढ़ा था मैच बॉक्स और या फिर पैकिंग मटेरियल बनाने के लिए जो कार्डबोर्ड वगैरह बनते हैं उनके यूज़ में, उनके लिए इनका यूज़ होता है। लास्ट क्वेश्चन है, in which part of the world is seasonal grassland found. Seasonal grassland found ये यहाँ पे हमारा टेम्परेट ग्रासलैंड की बात कर रहा है, तो ये क्या है मिड लैटिट्यूड्स में मिलते हैं और internal part of the continents में हमें ये मिलेंगे। Tick the correct answer. Mosses and lynch जो लिचन्स होते हैं ये हमारे किस टाइप के वेजिटेशन होते हैं, तो फ्रेंड्स पोलर रीजन की जो वेजिटेशन है वहाँ पे ये मिलते हैं एंड उसे टुंड्रा टाइप की वेजिटेशन भी कहा जाता है। जो थॉर्नी बुशेज हैं वो हमारे कहाँ पे मिलती है, डेजर्ट में, hot and dry desert type के रीजन में हमें ये मिलेंगी। Next question is in tropical evergreen forest one of the common animal is, जो हमारा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट था वहाँ पे देखा था हमने मंकी हमारा मिलता है। One important variety of coniferous forest is, जो कॉनिफेरस फॉरेस्ट है उसका जो इम्पोर्टेंट वैरायटी है फ्रेंड्स इसमें से कौन सा है, rosewood one important variety of coniferous. तो ये होता है फ्रेंड्स हमारा पाइन। एंड जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो है steppe grassland is found in. Steppe grassland हमें कहाँ पे मिलता है friends, South Africa, Australia, Central Asia, that is in Central Asia. आगे आगे है हमारा मैच द फॉलोइंग। ये बोल रहा है वेलरो सिटार ओलिव, ओके, तो हम फाइंड आउट करते हैं जो हमारा डाउन है, ये हमें पता है कि हमारा ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, तो temperate grassland of Australia. Campos जो है ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है, कहाँ का, ब्राज़ील का। एंड ओलिव जो है, ओलिव ओलिव जो है फ्रूट है, तो इसके बारे में देखते हैं फ्रूट के बारे में कौन सा है, सिट्रिक फ्रूट है फ्रेंड्स हमारा ये। एंड जो सिडार हो गया, सिडार के बारे में हमने देखा था ये क्या है, एक सॉफ्टवुड ट्री है। एंड वेलरूस के बारे में देखा था हमने, ये एक पोलर एनिमल है। बचा क्या हमारा, एलिफेंट बचा है फ्रेंड्स, जो हमारा ट्रॉपिकल डेसिडुअस फॉरेस्ट में हमारा मिलता है। तो फ्रेंड्स होप है आपको ये चैप्टर अच्छा लगा होगा, आपने लेक्चर को एंजॉय करा होगा। अगर आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन है तो इस लेक्चर को दोबारा एक बार देखिए, आपको सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स अगर ये अच्छे लग रहे हैं लेक्चर तो इन्हें प्लीज़ शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.